2009 में हमारे प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह ने एक स्टेटमेंट कोट करी थी कि Naxalism is the gravest threat to India's internal security. उसके ठीक एक साल बाद यानी कि 2010 में उस वक्त के हमारे डिफेंस मिनिस्टर ने कोट किया था कि 2012-13 तक Naxalism यानी कि Left Wing Extremism को पूरी तरीके से क्लीन कर दिया जाएगा इंडिया से। फिर 2019 में हमारे जो प्रेजेंट होम मिनिस्टर हैं उन्होंने भी यही स्टेटमेंट दिया था कि जितने भी लोग इन्वॉल्व हैं Left Wing Extremism में उन्हें बरीड कर दिया जाएगा। और रिसेंटली जनवरी 2023 में हमारे होम मिनिस्टर ने ये स्टेटमेंट दी है कि 2024 तक पूरी तरीके से जो Left Wing Extremism है वो भारत से खत्म हो जाएगा। सो बहुत सालों से ये हम सुन रहे हैं कि जो Left Wing Extremism है उसे खत्म करने की बातें चल रही हैं और over the time over the time बहुत हद तक इंपैक्ट्स भी कम हुए हैं, ठीक है, बहुत हद तक इंपैक्ट्स भी कम हुए हैं, पर तब भी हम आए दिन आए दिन तो नहीं, बीच बीच में कुछ ऐसी खबरें आती हैं जहां पे कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस और Left Wing Extremism के बीच। तो क्या पूरी तरीके से इंडिया में Naxalism यानी कि Left Wing Extremism खत्म हो गया है? इसको आप समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो में। Hello everyone, this is Rishabh Singh and I welcome you all in studyiq PCS platform. और आज जो है हम Left Wing Extremism से रिलेटेड सारी चीजें समझने की कोशिश करेंगे। ये जो आर्टिकल है ये आपका द हिंदू में आज पब्लिश हुआ है, जहां पे ये बोला गया है कि जो आईईडीज को आईईडीज को डिटेक्ट करने की जो टेक्नोलॉजी है जो भारत अभी इस्तेमाल कर रहा है उसे इंप्रूव करने की जरूरत है। तो किस तरीके से इंप्रूव किया जा सकता है, आईईडीज हैं क्या, कहां कहां पे इन्हें रखा जाता है, किस तरीके से इंपैक्ट करते हैं, सारी चीजें समझेंगे। और साथ ही साथ हम ये देखेंगे कि आए दिन, ठीक है, ये बोला गया है कि Left Wing Extremism के जो केसेस हैं वो कम होते चले जा रहे हैं, पर कभी ना कभी इस तरह की खबरें आ ही जाती हैं जहां पे हमारे जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं वो शहीद हो जाते हैं। जैसे कि अभी छत्तीसगढ़ में, ठीक है, हमारे 10 सिक्योरिटी फोर्सेस और एक ड्राइवर ये सब शहीद हो गए, ठीक है, इन्हें शहीद कर ये शहीद हो गए। इसी वजह से ये जो टॉपिक है ये आपका न्यूज़ में है, तो इसको हम समझने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से आईईडीज, ठीक है, आईईडीज हैं क्या और इन्हें डिटेक्ट करने की जो टेक्नोलॉजी है उसे कैसे इंप्रूव किया जा सकता है। यही आज का मोटिव है मोटा मोटा। तो अगर हम आईडीज की बात करें, ठीक है, तो ये अभी न्यूज़ में क्यों है, जैसे आपको मैंने बताया कि छत्तीसगढ़ में अभी हमारे 10 जवान और एक ड्राइवर जो है वो शहीद हो गए, ठीक है। कारण यह था कि ied blast हुआ था। तो ये जो आईडी होते हैं ये क्या होते हैं, ठीक है, अगर हम आईईडी की बात करें तो ये मेटल्स होते हैं, ठीक है, ये ये मेटल्स होते हैं, ठीक है, ये मेटल्स होते हैं और ये बहुत ज्यादा स्मॉल होते हैं इन साइज, ठीक है, इनका जो साइज होता है ना काफी ज्यादा स्मॉल होता है और इन्हें अंडर द सॉइल, ठीक है, डीप अंडर द सॉइल जो है वो आ, फिक्स किया जाता है या रखा जाता है और इसी वजह से इन्हें डिटेक्ट करना काफी ज्यादा मुश्किल होता है। आईईडी का फुल फॉर्म है आपका इंप्रोवाइज्ड एक्सप्लोजिव डिवाइस, ठीक है। अगर आपसे एग्जाम में कोई पीसीएस के एग्जाम में शायद आपसे फुल फॉर्म पूछ ले तो इंप्रोवाइज्ड एक्सप्लोजिव डिवाइस।
अब मैंने आपको बताया कि जो आईईडी है ये आपका मेटालिक होता है, मेटल फॉर्म में होता है, छोटा होता है और ये डीप अंडर द सॉइल, ठीक है, जैसे ये मिट्टी है इसके अंदर जो है ये इसे रखा जाता है और इसे डिटेक्ट करना टफ होता है। और जब ऊपर से कोई कार जो है या हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस का जो कारवा रहता है, ठीक है, वो जब आता है और डिटेक्ट नहीं हो पाता है तो ये ब्लास्ट हो सकता है। तो <clears throat> जो अभी प्रेजेंट टेक्निक है, ठीक है, अभी जो प्रेजेंट टेक्निक है जिसका नाम है ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रडार, ठीक है, इससे जो है डिटेक्ट किया जाता है। अब इसमें इशू ये है, इसमें इशू ये है कि ये जो रडार है ना, इसमें अगर इस सॉइल में कुछ भी अगर किया गया, ठीक है, अगर आईडी नहीं भी है, ठीक है, कुछ और भी चेंजेस किए गए होंगे, ठीक है, कुछ और भी चेंजेस किए होंगे, तो भी जो है वो रडार जो है वो सेंड कर देता है। और कई बार क्या होता है, कई बार ये होता है कि फॉल्स अलार्म्स, ठीक है, फॉल्स अलार्म्स जो हैं, फॉल्स अलार्म्स जो हैं वो आपके डिटेक्ट कर लिए जाते हैं। इस वजह से इस टेक्नोलॉजी को इंप्रूव करने की नीड है, क्योंकि अगर ये हम इस टेक्नोलॉजी को इंप्रूव कर लेंगे तो इस तरह के जो इंसिडेंट्स होते हैं जहां पे हमारे सिक्योरिटी जवान जो है शहीद हो जाते हैं, ये जो केसेस हैं वो पूरी तरीके से कम हो जाएंगे। तो आ, इस काम पे, ठीक है, इस टेक्नोलॉजी को इंप्रूव करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो ये एक आर्टिकल में है, ठीक है, ये आपका आर्टिकल में प्रेजेंट किया गया था। दूसरा जो चीज़ बता रहा है इस आर्टिकल में, ठीक है, दूसरा चीज़ ये बताई जा रही है कि अगर हम left wing left left wing extremism की बात करें तो <clears throat> ऑब्वियसली बात है केसेस कम हो गए, ठीक है, बहुत सारे जो डिस्ट्रिक्ट थे, अगर हम स्टार्ट में बात करें जब ये मूवमेंट स्टार्ट हुआ था उसके कंपेयर में अभी अगर 2023 में कंपेयर करें तो बहुत सारे जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो अब रिकवर्ड हो गए हैं। पर तब भी कुछ महीनों में हमें ऐसे खबर आ जाती है जहां पे इस तरह के कुछ इंसिडेंट जो हमारे सामने आते हैं। तो क्या वाकई में पूरी तरीके से अभी भी Left Wing Extremism जो है भारत में खत्म हो चुका है या अभी भी उसके कुछ जो अंश हैं वो बचे हैं? तो इसको समझने की कोशिश करेंगे, थोड़ी सी क्रोनोलॉजी समझेंगे। जैसे मैंने आपको बताया कि 2009 में उस वक्त के हमारे प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह, उन्होंने कहा था कि Naxalism जो है वो सबसे बड़ा थ्रेट है Internal Security पे, भारत की Internal Security पे। फिर 2010 में बोला गया कि 2012 तक इस Naxalism को पूरी तरीके से क्लीन कर दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा। फिर अभी रिसेंटली जो हमारे होम मिनिस्टर उन्होंने बोला है कि 2024 में, 2024 तक पूरी तरीके से जो ये Left Wing Extremism है इसे खत्म कर दिया जाएगा। अब देखिए, अगर हम अभी प्रेजेंट डे यानी कि 2022 की बात करें तो जो नंबर ऑफ डेथ्स हैं, ठीक है, जो कॉन्फ्लिक्ट होता है वो 100 है, ठीक है, ये नंबर बहुत कम हो गया है, ये नंबर बहुत कम हो गया है। और ये भी बताया गया है, ठीक है, मिनिस्ट्री ने ये ये सारी जो है मिनिस्ट्री की डेटा है, ठीक है, मिनिस्ट्री ने ही कोट किया है कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने 175 नए इलाकों में अपने कैंप्स जो है वो सक्सेसफुली स्टैब्लिश कर दिए हैं और इनमें से कुछ ऐसे एरियाज हैं जहां पे Left Wing Extremism का स्ट्रांग होल्ड माना जाता था, स्ट्रांग होल्ड माना जाता था।
तो ये सारी चीजें तो हो रही हैं, ठीक है, ये सारी चीजें हो रही हैं। अगर हम मिनिस्ट्री के डेटा को समझें तो जो Left Wing Extremism का जो इंपैक्ट है वो कम होता चला जा रहा है, पर कुछ महीनों में ऐसी खबरें भी आ जाती हैं जहां पे सिक्योरिटी फोर्सेस पे या तो अटैक कर दिया जाता है या इस तरह का कुछ आईईडी, कुछ इस तरह का चीजें होती हैं। तो ये सारी चीजें सही हैं, ठीक है। बहुत सारे ऐसे स्ट्रॉन्ग होल्ड एरियाज हैं जहां से left wing, left wing extremism का जो इंपैक्ट है वो खत्म कर दिया गया है, पर अभी भी, पर तब भी कुछ ना कुछ इस कुछ महीनों में इस तरह की खबरें आ जाती हैं। तो उसका रीजन क्या है, ये सारी चीजें किस तरीके से रिजॉल्व हो सकती हैं? क्योंकि देखिए बहुत बार ऐसा हुआ है, बहुत सालों से ऐसा कहा जा रहा है कि जो Left Wing Extremism है वो अब भारत से खत्म हो गया, यानी कि जिसे हम फॉल्स विक्ट्री भी कहते हैं, जिसे हम फॉल्स विक्ट्री भी कहते हैं। जब 1972 में चारू मजुमदार जब अरेस्ट हुए थे, ठीक है, जब अरेस्ट हुए थे, जिन्होंने सीपीआई एमएल जो है फॉर्म किए, जो पार्टी उसको फॉर्म किया था, जब अरेस्ट हुए थे तब ये बोला गया था कि हाँ अब पूरी तरीके से जो है, जो Left Wing Extremism है, जो Naxalism मूवमेंट है वो भारत में खत्म हो गया है। पर उसके बाद भी ये रिसर्जन हुआ। नाइनटीन एटीज़ में भी जब पीपल्स वॉर ग्रुप के 10,000 पार्टी वर्कर्स को अरेस्ट कर दिया गया था, तब भी ये क्लेम माना गया था, तब भी ये सोचा गया था कि अब जो है पूरी तरीके से Left Wing Extremism जो है वो भारत से पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा। तो इस तरह की खबरें आती रहती हैं कि जो इंपैक्ट है वो कम हो गया है, ठीक है, जो इंपैक्ट है वो कम हो गया है, पर पूरी तरीके से, ठीक है, जिसे कहते हैं ना कंप्लीटली, कंप्लीटली अभी भी फिनिश नहीं हुआ है। इसी वजह से हर, अ, इसी वजह से, इसी वजह से कुछ महीनों में हमें ये न्यूज़ मिल जाती है कि सिक्योरिटी फोर्सेस और Left Wing extremist के बीच में कुछ जो है कॉन्फ्लिक्ट हो गया, कन्फ्रंट हो गया, और कई बार हमारे जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, ठीक है, वो शहीद भी हो जाते हैं। तो इसको किस तरीके से रिजॉल्व करना है, यानी कि ये पूरी तरीके से कंप्लीटली कैसे हट सकता है, पूरी तरीके से कंप्लीटली कैसे हो सकता, हट सकता है। तो जो आप फोटो में देख रहे हैं प्रकाश सिंह, ठीक है, आ, इनकी एक बुक भी है Naxalism पे, इन्होंने एक बुक भी लिखी है, ठीक है, Naxalite movement of India, ex BSF officer भी रहे हैं। तो इन्होंने कुछ सजेशंस दिए हैं कि किस तरीके से, ठीक है, किस तरीके से इन सारी चीज़ों को आ, आ, जो, आ, जो Left Wing Extremism है इसे कंप्लीटली हटाया जा सकता है। तो अगर हम बात करें जो, आ, जो ऑपरेशंस होते हैं, ठीक है, जो ऑपरेशंस इन्वॉल्व होते हैं Left Wing Extremism में, वो आपका आउटसोर्स कर दिए गए हैं आपका सेंट्रल आर्म फोर्सेस में, ठीक है, सेंट्रल आर्म फोर्सेस को। और जो लोकल पुलिस है उनको कुछ खास इस ऑपरेशन में का पार्ट नहीं बनाया गया है। अब होता क्या, अगर हम लोकल पुलिस की बात करें तो लोकल पुलिस को उस लोकल लैंग्वेज की जानकारी होती है, ठीक है, उस लोकल लैंग्वेज की, उस जिस एरिया में, जिस एरिया में ऑपरेशन कंडक्ट हो रहा है वहां के लोकल लैंग्वेज की जानकारी होती है, लोकल टेरेन की जानकारी होती है, ठीक है, लोकल टेरेन की जानकारी होती है। तो इन सब वजह से अगर सेंट्रल आर्म फोर्सेस के साथ लोकल पुलिस को भी एड ऑन किया जाएगा, लोकल पुलिस को भी, ठीक है, लोकल पुलिस को भी anti anti Left Wing Extremism के ऑपरेशन का पार्ट बनाया जाएगा, तो इन दोनों के इन दोनों के साथ जो है वो और तेजी से जो Left Wing Extremism के एरियाज हैं वो वो रिकवर हो सकते हैं, ठीक है, वो रिकवर हो सकते हैं। साथ ही साथ इन्होंने ये बोला है कि जो डेवलपमेंट की पॉलिसी रही है, जो भारत की डेवलपमेंट की पॉलिसी रही है ट्राइबल एरियाज में जहां पे या जहां पे Left Wing Extremism है, ठीक है, जिन एरियाज में जहां पे इनका इंपैक्ट है या स्ट्रांग होल्ड रहा है, वहां पे जो डेवलपमेंट पॉलिसी रही है ना, उसको थोड़ा सा मॉडिफाई करना चाहिए, उसको थोड़ा सा मॉडिफाई करना चाहिए। ऐसा नहीं कि डेवलपमेंट नहीं होगा, डेवलपमेंट चाहिए। देखिए कोई भी एरिया में सबको डेवलपमेंट चाहिए रहता है। तो जो Left Wing Extremism की जो एरियाज है वहां पे स्कूल की नीड है, ठीक है, वहां पे स्कूल्स होने चाहिए, वहां पे हॉस्पिटल्स की नीड है, वहां पे हॉस्पिटल्स की नीड है, ठीक है, वहां पे बेसिक एमिनिटीज की नीड है, ये सारी चीजें करनी चाहिए, ठीक है, ये सारी चीजें करनी चाहिए। पर कभी-कभी क्या होता है कि बहुत ज्यादा बड़े लेवल पे कैपिटल इन्फ्यूज किया जाता है, कैपिटल इन्फ्यूज किया जाता है, कैपिटल इन्फ्यूज किया जाता है और बहुत बड़े डेवलपमेंट प्लान जो हैं वो उस पर्टिकुलर एरिया में वो इंप्लीमेंट किए जाते हैं, जिससे क्या होता है जो लैंड है, ठीक है, जो लैंड है जिसपे बहुत टाइम से क्लेम रहा है उन एरिया जो उस एरिया में रह रहे हैं वो हो जाते हैं डिस्पैच। तो इस वजह से, इस वजह से, इस वजह से क्या होता है कि पूरी तरीके से ये हट नहीं पाता है। जैसे कि अगर हम आउटसोर्स की बात करें तो अगर लोकल पुलिस और सेंट्रल आर्म फोर्सेस दोनों मिलके काम करेंगी तो शायद उस पर्टिकुलर एरिया से पूरी तरीके से गायब हो जाएगा Left Wing Extremism का इंपैक्ट और फिर वापस रिसर्जेंट भी नहीं हो सकता है। इसी वजह से डेवलपमेंट को अगर कुछ मॉडिफाई किया जाएगा, जहां पे स्कूल्स, हॉस्पिटल्स, लाइब्रेरीज और जो बेसिक एम्यूनिटीज है उन पे अगर ज्यादा फोकस किया जाए rather than big capital incentive, uh, development, तो शायद, ठीक है, तो जो शायद है तो कंप्लीटली, ठीक है, कंप्लीटली जो इंपैक्ट होगा, ठीक है, जो Left Wing Extremism का इंपैक्ट रहेगा वो कंप्लीटली हटा दिया जाएगा या हट सकता है। और लास्ट में, लास्ट में जिस तरीके से आपने सुना होगा कि नॉर्थ ईस्ट में, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट में क-, कई सारी जो इंसर्जेंट ग्रुप्स हैं उनके, उनके साथ बातचीत करके, डायलॉग करके, ठीक है, डायलॉग करके उनको, अ, पीस में लाया गया। उसी तरीके से सेम चीज़ आपका ये Left Wing Extremism एरियाज में भी हो सकता है। तो अगर ये सारी चीज़ें जो हैं, ये सारी चीज़ें अगर इंप्लीमेंट की जाएगी अकॉर्डिंग टू प्रकाश सिंह, तो प्रकाश सिंह जी, तो जो Left Wing Extremism है जो कई सालों से 1972 से बात करो और अभी तक कि ये लोग, ये, ये अज्यूम होता है कि अब खत्म हो गया, खत्म हो गया, फॉल्स विक्ट्री कहीं ना कहीं रहती है, पर फिर कुछ महीनों में एक ऐसी खबर आ जाती है जहां पे फिर से Left Wing Extremism जो है वो न्यूज में आ जाता है कि हाँ भाई अभी भी पूरी तरीके से जो Naxalism है, ठीक है, वो अभी भी भारत में पूरी तरीके से खत्म नहीं हुआ है। और ये जो मैंने आपको लोकल, अ, लोकल ऑपरेशन का जो बताया कि लोकल पुलिस को अगर ऑपरेशन में इन्वॉल्व करेंगे तो इसका एक एग्जाम्पल भी दिया है, जिस तरीके से पंजाब में, अगर हम पंजाब में बात करें, पंजाब में इंसर्जेंसी को काउंटर करने के लिए जो पंजाब पुलिस है, ठीक है, जो पंजाब पुलिस, जो पंजाब पुलिस है, इनका रोल भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहा है along with the, uh, security forces और दी सेंट्रल आर्म फोर्सेस। तो यही चीज जो है वो सही, यही सेम रेप्लिकेट किया जा सकता है Left Wing Extremism के एरियाज में भी जहां पे वो इंपैक्टेड हैं।
तो ये सारी चीजें तो हमने क्या क्या देखा अभी, हमने देखा कि किस वजह से न्यूज में है, किस तरीके से टेक्नोलॉजी जो है आईडी की डिटेक्ट करने की उसे चेंज किया जा सकता है, और किस वजह से किस तरीके से बहुत टाइम से लगता है कि शायद Left Wing Extremism पूरी तरीके से खत्म हो गया, पर कहीं ना कहीं वो पूरी तरीके से अभी खत्म नहीं हुआ है, कुछ ना कुछ जो अंश हैं वो अभी भी रह जाते हैं, उसको कैसे हटाया जा सकता है उसका भी मैंने आपको जो जो इस ऑथर जो इस आर्टिकल में मेंशन है उसको समझाने की मैंने कोशिश करी। उम्मीद करता हूँ आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। आपके Internal Security के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे क्वेश्चंस आपके आते ही आते हैं। तो इस तरह के जो सजेशंस आपको अगर दिखते हैं जब आप न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, इस तरह के सजेशंस आपको मिलते हैं और वो भी उनके द्वारा अगर आ रहे हैं जो खुद इस सब ऑपरेशंस का पार्ट रहे हैं, तो ये आपके सजेशंस इसको आप अगर आप आंसर्स में लिखोगे तो बहुत अच्छे से आपके एनहेंस हो सकते हैं आंसर। तो कोई भी अगर आपको डाउट रहेगा तो आप कमेंट्स में अपने डाउट पूछ सकते हो। उम्मीद करता हूँ आपको सारी चीज़ें समझ में आई होगी। सेशन को करने से पहले एक इन्फॉर्मेशन दूंगा कि studyiq ने अपना P2I यानी कि prelims to interview batch batch two launch कर दिया है। Right from prelims to interview सारी चीज़ें आपको यहीं पे कराई जाएंगी, ठीक है। सारी प्रिपरेशन आपको इस बैच में मिल जाएगी। ऐसा नहीं रहेगा कि प्रीलिम्स के बाद आपको मेंस का क्रैश कोर्स इन्वॉल्व करना है, ऐसा कुछ नहीं है। सब कुछ मिल जाएगी, स्टडी बुक, स्टडी मटेरियल, सारी चीज़ें जो है आपको इस बैच में मिल जाएंगी। और तो और जो भी लोग यूपीएससी का प्रीलिम्स क्वालिफाई करेंगे उन्हें मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम में भी एनरोल किया जाएगा। तो आप studyiq की वेबसाइट या ऐप पे एनरोल कर सकते हो। गलती से ये प्राइस मत पे कर देना सेवेंटी थाउजेंड। मेरा कोड लगाओगे आर एस लाइव, जैसे ही मेरा कोड इंडक्ट करोगे R S live, you will be able to purchase this P2I batch on a discounted price that is three two triple nine. तो मेरा कोड है आर एस लाइव, इसको आप जब, जब आप लगाओगे उसके बाद ही आपको डिस्काउंटेड प्राइस पे ये बैच मिलेगा। तो ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी। मुलाकात करेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा, मेहनत करते रहिएगा, खुश रहिएगा। जय हिंद, जय भारत।